यूपी विधानसभा के शीतकालीन सत्र का जब कार्यक्रम जारी किया गया तब वो तीन दिनों का था, लेकिन शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन ही सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया। हमारे साथ समाजवादी पार्टी के मुख्य सचेतक मनोज पांडे हैं। मनोज जी, महज साढ़े छह घंटे कुल शीतकालीन सत्र चला। आप लोग मांग कर रहे थे कि और लंबा चलाया जाए, लेकिन उसके बावजूद दूसरे दिन ही आज अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो गया।
ये बड़ा काला दिन है उत्तर प्रदेश की विधानसभा के लिए कि ये उत्तर प्रदेश की विधानसभा का आज़ादी के बाद सबसे छोटा चलने वाला यह सेशन रहा होगा, जो साढ़े छः घंटे नहीं बल्कि छः घंटे अट्ठाईस मिनट ही चला। तीन दिन का कार्यक्रम सरकार ने और विधानसभा के द्वारा, सचिवालय द्वारा जारी हुआ था। कार्य मंत्रणा की बैठक में इस कार्यक्रम पर कल मुहर लगी थी और स्पष्ट रूप से यह तय हुआ था कि सात तारीख को सदन रहेगा। आप ये सोचिए कि शीतकालीन ये सदन था, आज प्रदेश में कितनी समस्याएँ हैं, किसान का धान खरीदा नहीं जा रहा, धान क्रय केंद्र पर बिचौलियों का और दलालों का कब्जा है, महँगाई चरम सीमा पर है, अपराध लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, बिजली के गलत बिल लोगों को दिए जा रहे हैं, लगातार पुलिसिया आतंक और पुलिसिया अत्याचार उत्तर प्रदेश में बढ़ रहा है, थाने और तहसीलों में लूट मची हुई है और तमाम विकास कार्य जब अवरुद्ध हैं तो आखिर जनता और जनता से चुना हुआ व्यक्ति सदन के ही माध्यम से सरकार का ध्यान आकृष्ट कराता। लेकिन आज जिससे दुर्भाग्य केवल साढ़े छः घंटे अट्ठाईस मिनट की विधानसभा चली और तीन दिन का कार्यक्रम जारी करने के बाद भी सरकार जनहित के मुद्दों पर आज बहस नहीं करना चाहती और सदन छोड़ करके भाग गई और सदन को नहीं चलाया और आज ही सदन को स्थगित कर दिया। ये हम समझते हैं कहीं ना कहीं लोकतंत्र का मजाक बनाने का काम किया गया।
लेकिन BJP सरकार के तमाम मंत्री समाजवादी पार्टी पर आरोप लगा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इनके तो नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव आए नहीं, पहले दिन में नहीं आए, दूसरे दिन में नहीं आए, लीडर ऑफ अपोजिशन के पद की गरिमा है, अनुपूरक बजट पे चर्चा हो रही है तब भी वो नहीं आ रहे।
पूरा उत्तर प्रदेश का विपक्ष इकट्ठा है। आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी करहल से केवल विधायक ही नहीं मतदाता हैं। लोकतंत्र का सबसे महापर्व होता है चुनाव। वो चुनाव में वोट डालें तब इनका पेट खराब हो, वोट न डालें तब इनका सवाल खड़ा हो। तो इनके सवालों पर नहीं हमें काम करना है। विपक्ष पूरी मजबूती से इस सदन को चलाना चाहता था और कल कार्य मंत्रणा में मैंने खुद इस प्रस्ताव को रखा कि इसकी समय अवधि और बढ़ाई जाए, एक सप्ताह की जाए। तीन दिन का जो तय हुआ उसे तो चलाया नहीं और सदन छोड़कर भाग गई सरकार। जनहित के मुद्दों पर बहस नहीं करना चाहती। वो क्या बात करते हैं इस बात?
लेकिन दूसरे दिन भी आज नहीं आए अखिलेश यादव, मतदान तो कल था। BJP केशव प्रसाद मौर्य कह रहे हैं कि क्या वो ईवीएम की रखवाली कर रहे हैं क्या मैनपुरी में?
समाजवादी पार्टी का मुख्य सचेतक हूँ।
और आदरणीय नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के दिशा निर्देशों में हम लोग काम करते हैं। पूरी मजबूती से आज विपक्ष यहाँ पर खड़ा रहा, जनहित के मुद्दों पर सार्थक बहस किया और सहयोग भी किया सदन को चलाने के लिए। जब आज गरीब के मुद्दे पर, किसान के मुद्दे पर, बेरोजगारी के मुद्दे पर, नौजवान के मुद्दे पर सरकार बहस नहीं करना चाहती तो सरकार इस तरीके की बेजा बातें करती है। सरकार आज केवल जनता को भ्रमित करने का काम कर रही है और लोकतंत्र की हत्या कर रही, दो ही काम कर रही है।
ये जो हंगामा रहा आपके विधायकों का, आपके सदस्यों का, वो एक वजह तो नहीं है?
नहीं, कोई हंगामा नहीं था। हंगामा तो रामपुर में हुआ साहब, वोट नहीं डालने दिया गया। भारत के कॉन्स्टिट्यूशनल जो अधिकार आज जनता को मिले थे, सबसे बड़े अधिकार कि वो अपना नुमाइंदगी तय करे, अपना नुमाइंदगी को जिसको पसंद करता है वोट देने का काम करे। कल क्या हुआ रामपुर में? जो लोकसभा में हुआ उससे भी बड़ी घटनाएं कल हुई। तीन तीन सौ लोग हॉस्पिटलों में एडमिट हैं, मतदाताओं को वोट नहीं डालने दिया गया, महिलाओं को मारा गया, बुजुर्गों को मारा गया, नौजवानों को मारा गया। क्या इस मुद्दे को जो पुलिस ने यहाँ पर अत्याचार किया, इसको हम विधानसभा में नहीं उठाएंगे?
अच्छा, आप समाजवादी पार्टी का अगला कदम क्या होगा? ये दो दिन भी सत्र नहीं चला, अब आप कह रहे हैं कि ये ठीक नहीं है, अब क्या आगे स्टेप होगा, क्या अगला कदम है समाजवादी पार्टी?
हम इसका विरोध करते हैं, इसकी निंदा करते हैं। ये लोकतंत्र की हत्या है। सरकार आज सवालों से भागना चाहती है, बहस से भाग रही है। वो जनहित के और किसान के, गरीब के, नौजवान के मुद्दों पर वो आज बहस नहीं करना चाहती।
कोई आंदोलन, कोई प्रदर्शन, कोई धरना?
बिल्कुल, ये हम जो तय करेंगे आपको बताएंगे।
तो ये आपने सुना समाजवादी पार्टी के मुख्य सचेतक मनोज पांडे साफ तौर पर कह रहे हैं कि छः घंटे अट्ठाईस मिनट ही शीतकालीन सत्र चला, शायद ही ऐसा कोई सत्र रहा हो उत्तर प्रदेश विधानसभा का जो इतना छोटा रहा हो, और सरकार कहीं ना कहीं तमाम मुद्दों से, जनहित के जो मुद्दे हैं उस पर चर्चा करने से भाग रही है। कैमरे से प्रमोद के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।